हेलो दोस्तों, JeetAcademy 247 में आपका बहुत बहुत स्वागत है और आज हम बात करने जा रहे हैं static fact of the day जो कि Andhra Pradesh से रिलेटेड है। तो चलिए देख लेते हैं इससे सारे जुड़े एस्पेक्ट क्या-क्या हैं। सेशन शुरू करने से पहले हम लोग बात कर लेते हैं आज का मोटिवेशनल कोट क्या है। तो चलिए देख, देखते हैं आज का मोटिवेशनल कोट क्या है। तो आज का जो मोटिवेशनल कोट है फ्रेंड्स, उसको हमने रखा है मिस्टर एपीजे अब्दुल कलाम साहब जी का। वे लिखते हैं, सफलता की कहानियां मत पढ़ो, उससे आपको केवल एक संदेश मिलेगा। असफलता की कहानियां पढ़ो, उससे आपको सफल होने के कुछ आइडियाज मिल जाएंगे। इसका मतलब ये है कि सफल लोगों का अगर कहानियां हम लोग पढ़ते हैं तो सिर्फ उससे संदेश मिलता है, लेकिन असफल लोगों की कहानियां पढ़ते हैं तो उन्होंने क्या-क्या कठिनाइयां झेला, क्या-क्या गलतियां किया जिसके कारण वो सफल नहीं हो पा रहे थे, और इन सभी को ध्यान रखते हुए हम लोग अपने जीवन में इन सभी गलतियों को ना करते हुए सफल व्यक्ति बन सकते हैं। तो इनका कहा हुआ बिल्कुल सच है कि सफलता की कहानियाँ अगर पढ़ते हैं तो सिर्फ संदेश मिलता है, अगर असफल लोगों की कहानियाँ पढ़ते हैं तो बेस्ट आइडियाज़ आपको मिलते हैं ताकि आप अपने जीवन में उतार करके एक बढ़िया व्यक्ति बन सकते हैं। तो चलिए इसी सकारात्मक सोच को बरकरार रखते हुए आगे बढ़ते हैं आज का सेशन की तरफ। तो चलिए देखते हैं क्या-क्या आज का सेशन में होने वाला है। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे State Of The Day है Andhra Pradesh, और इसका इस प्रकार से मैप आप देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद अगर बात करते हैं तो यहाँ पे सबसे पहला जो है, देखिए आप State है Andhra Pradesh, डीएलआर जो नंबर लिखा हुआ है 13, 25 और 11, इसकी चर्चा हम लोग जरूर करेंगे कि ये डीएलआर क्या होता है। D stand for what, L R stand for what and R stand for what. उसके बाद देखिए यहाँ पे State Of The, अगर देखते हैं स्टेटहुड जो मिला है, यानी कि Andhra Pradesh को स्टेटहुड जो मिला है 1 नवंबर 1956 को मिला है, ठीक है। तो उसके बाद अगर देखें कैपिटल यहाँ दो है, एक तो हैदराबाद है दूसरा है अमरावती। हैदराबाद और Amaravati are the two capitals of this state. Next one chief minister, जो मुख्यमंत्री यहाँ के हैं वाई एस जगन मोहन रेड्डी जी हैं, जो कि seventeenth chief minister of Andhra Pradesh हैं। 17वें चीफ मिनिस्टर के रूप में इन्होंने शपथ लिया है इसी साल, ठीक है। तो इनका अगर पिक्चर देखें, अगर नहीं देखा है तो आप देख लीजिए यहाँ पे Y S Jagan Mohan Reddy seventeenth chief minister of Andhra Pradesh इस प्रकार से हैं। उसके बाद अगर देखें गवर्नर की बात करें फ्रेंड्स, तो विश्वभूषण हरिचंदन जी हैं, जो कि ट्वेंटी थर्ड तेईसवें गवर्नर जो हैं Andhra Pradesh के हैं, जिनका पिक्चर इस प्रकार से देख सकते हैं। आगे बात करते हैं डिस्ट्रिक्ट डी यानी कि 13 है और लोकसभा सीट यहाँ पे 25 है और राज्यसभा की सीट की बात करें तो 11 है। इसको एक शॉर्ट में याद रख सकते हैं डीएलआर नंबर से, डीएलआर, ठीक है, 13 25 11 ये याद रख सकते हैं, यानी कि यहाँ का डीएलआर नंबर ये है। उसके बाद अगर बात करते हैं तो देखिए यहाँ पे लेजिस्लेचर सीट यहाँ पे अगर देखा जाए तो 175 प्लस 58 है, यानी कि विधानसभा और विधान परिषद दोनों का यहाँ पे सीट्स हैं, ठीक है। लेजिस्लेचर इसका बाई कैमरल हो गया, ओके। उसके बाद हाई कोर्ट यहाँ का नाम है, हाई कोर्ट का क्या, तो हाई कोर्ट Of Andhra Pradesh, इसके नाम है high court of Andhra Pradesh. State rank की अगर बात करें एरिया वाइज तो सेवेंथ नंबर पे है, जो कि देख सकते हैं यहाँ पे कितना है टोटल किलोमीटर स्क्वायर में। उसके बाद अगर देखें State रैंक इन इंडिया जो है पॉपुलेशन वाइज दसवें रैंक पे है इसका, ठीक है। उसके बाद अगर बात करते हैं यहाँ का जो सॉन्ग है एंथम की बात करते हैं तो माँ तेलुगु थैलिकी इसका एंथम है। उसके बाद और भी हम लोग देखें डिस्कस करते हैं यहाँ पे, तो लार्जेस्ट सिटी यहाँ का विशाखापट्टनम है और ऑफिशियल लैंग्वेज तेलुगु बोली जाती है। उसके बाद बॉर्डर State की बात करें फ्रेंड्स तो तेलंगाना, ओडिशा, कर्नाटका, तमिलनाडु एंड छत्तीसगढ़, यानी कि ये सभी State से ये घिरा हुआ है हमारा Andhra Pradesh. और बात करते हैं बॉर्डर कोई नहीं, कंट्रीज की बात करें कि बॉर्डर कंट्रीज कोई कंट्रीज इसके आसपास नहीं है। उसके बाद देखिए यहाँ पे अगर <laughs> देख सकते हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे देखिए आपका Andhra Pradesh ये है और इसके जो पड़ोसी राज्य हैं आपका इस प्रकार से देख सकते हैं। Andhra Pradesh का उड़ीसा, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, उसके बाद कर्नाटका है और तमिलनाडु, ये सारे के सारे आपका जो Andhra Pradesh का है ये बॉर्डर स्टेट्स हैं, ठीक है। I hope clear रहा होगा। उसके बाद अगर बात करते हैं यहाँ पे देखिए नेशनल पार्क कौन कौन से इंपॉर्टेंट है जो कि एग्जाम्स में बन जाते हैं, तो नेशनल पार्क एक है पापीकोंडा नेशनल पार्क और दूसरा है आपका श्री वेंकटेश्वर नेशनल पार्क। और इसको याद रखने का तरीका इसके कीवर्ड को पकड़िए, ठीक है, पापीकोंडा श्री वेंकटेश्वर, पापीकोंडा श्री वेंकटेश्वर, इस तरह से कीवर्ड्स को पकड़ेंगे तो आप इसको याद कर सकते हैं आसानी से। उसके बाद अगर बात करते हैं यहाँ पे वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज की, कौन कौन से हैं वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज, जीवन वन जीव अभ्यारण्य, तो सबसे पहले है कौंडिन्य वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, उसके बाद है आपका Coringa wildlife sanctuary, then after Krishna wildlife sanctuary और है कोलेरू बर्ड सेंचुरी या तो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ये घोषित हो चुका है, ठीक है। उसके बाद नेलापट्टू वाइल्ड बर्ड सेंचुरी या तो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। उसके बाद यहाँ पे एक और है कंबल कोंडा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, तो यानी कि टोटल आपका सिक्स वाइल्ड लाइफ सेंचुरी यहाँ का मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कौंडिन्य, कोरिंग, कृष्ण और कृष्णा, कोलेरू, नेलपट्टू एंड कंबल कोंडा, इसको सारे को एक कीवर्ड्स में याद रख सकते हैं। इस प्रकार से आप देख सकते हैं कौंडिन्य, कोरिंग, कृष्ण, कोलेरू, नेलपट्टू और कंबलकोंडा। ओके, आगे बात करते हैं और क्या जानने को है यहाँ पे State सिंबल देख लेते हैं क्या क्या है। तो एम्बलेम की अगर बात करते हैं यहाँ पे जो राजकीय चिन्ह जो है पूर्ण घाटम है, ठीक है, और लैंग्वेज यहाँ का तेलुगु है, सॉन्ग यहाँ का माँ तेलुगु थैली की, इसको State सॉन्ग भी बोला जा सकता है। उसके बाद अगर बात करते हैं फ्रेंड्स तो यहाँ पे देखिए डांस कुचिपुड़ी बहुत ही इंपॉर्टेंट डांस है यहाँ पर, बहुत ही फेमस है। और एनिमल यहाँ का ब्लैक बग है, ब्लैक बग जानते ही हैं सभी वाकिफ हैं ब्लैक बग क्या है। उसके बाद है वर्ड यहाँ का है जो रोज रिंग्ड पाराकिट, आपको देखने को मिला होगा एक पैरोट है, उसका जो गर्दन पे है रोज, रोज रिंग, यानी कि कहने का मतलब एक तरह से रेड कलर का गर्दन पे एक बना हुआ है, ठीक है। तो ये हो गया। उसके बाद अगर बात करते हैं तो देखिए फ्लावर यहाँ का जैस्मीन है, State फ्लावर जो है जैस्मीन है और State ट्री जो है नीम है यहाँ पे। उसके बाद और भी देख लेते हैं यहाँ पे मोर टू नो में क्या है, क्या जानने को है। तो एक आपका यहाँ पे एक है सतीश धवन स्पेस सेंटर, एक स्पेस सेंटर है जो कि बहुत ही मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जो कि इसरो इसको ऑपरेट करता है। चलिए देखते हैं इसके बारे में थोड़ा सा detail. Satish Dhawan centre is also known as Sriharikota, Sriharikota, इसका एक और नाम है श्रीहरिकोटा, जो कि नेल्लोर डिस्ट्रिक्ट में है और ऑपरेटेड किया जाता है इसरो के द्वारा, ठीक है। ऑपरेटेड किसके द्वारा किया जाता है? इसरो के द्वारा। फ्रॉम बेयर यानी कि सतीश धवन स्पेस सेंटर से ही फ्रॉम बेयर चंद्रयान फर्स्ट जो हुआ था वाज लॉन्च्ड हुआ था एट 6:22 AM, यानी कि छः बज के बाईस मिनट पे हुआ था और 22 अक्टूबर 2008 को चंद्रयान फर्स्ट का यहाँ से लॉन्चिंग हुआ था, ठीक है। तो आई होप ये आपको क्लियर रहा होगा और इंटरेस्टिंग भी रहा होगा। देन आफ्टर अगर देखते हैं और क्या जान सकते हैं यहाँ पे, तो यहाँ का वेंकटेश्वर टेम्पल, ठीक है, तिरुमाला वेंकटेश्वर टेम्पल शायद ऐसा कुछ करके इसका नाम है। एक बहुत ही फेमस यहाँ का टेम्पल है और एक और रिलीजियस साइट है जो कि तिरुपति है, ठीक है। आप गए भी होंगे, बहुत सारे लोग यहाँ पे गए भी होंगे। उसके बाद देख लेते हैं यहाँ पे दो ही चीज़ था, डिस्कस कर लिया, Tirumala Venkateswara temple, Tirupati religious site, ठीक है। तो ये ओवरऑल Static Facts रहा Andhra Pradesh के बारे में। ऐसा हमने बीड़ा उठाया है कि जो भी जितने भी अल्फ़ाबेटिकल स्टेट्स आएंगे सभी का डिस्कशन हम लोग बारी-बारी से करेंगे और याद करते चलेंगे, जो कि एग्जामिनेशंस के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर ये वीडियो पसंद आया तो इसे Like कर दीजिए, अगर कोई सुझाव हो आपका तो Comment ज़रूर कीजिए और इसे फ्रेंड्स के साथ Share कीजिए ताकि वो भी हमारे सारे स्टेट्स के बारे में जान सके। अगर वीडियो।